हर चीज में हम चीन से पीछे हैं, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो पॉपुलेशन प्रेशर हो, और जैसा कि आपने प्रति व्यक्ति जीडीपी बताया उसके लिहाज से उनका प्रोडक्शन सिक्स टाइम्स है। क्यों है ऐसा? वो वजह भी समझना जरूरी है ना यहाँ जयंत जी, क्योंकि चीन से हम कई लिहाज में अभी भी टेक्नोलॉजी के मामले में, चाहे वो सस्ती चीजें बनाने के मामले में, अभी भी कहीं ना कहीं बहुत पीछे है।
ऐसा नहीं है कि हम लोग उनको पराजित नहीं कर सकते हैं, हम लोग उनका मुकाबला नहीं दे सकते, हम लोग बिल्कुल हम लोगों ने उनका मुकाबला दिया। आज के समय सीमा पे हम मुकाबला दे रहे हैं, तो हर व्यक्ति भारत का मुकाबला कर सकता है और बेहतर मुकाबला दे सकता है, लेकिन हम लोगों को अपने सिस्टम को और बेहतर बनाना पड़ेगा, अपने सिस्टम को और सुधार हम लोगों को लाना पड़ेगा, जिसमें कि हमारा सिस्टम भी उसके साथ, उनके साथ अच्छा मुकाबला कर पाए। और सिस्टम टू सिस्टम जो कंपटीशन है, सिस्टम टू सिस्टम, देखिए क्रिकेट में ना आपका एक बैट्समैन अच्छा है तो इसका यह मतलब नहीं कि आपकी टीम जो है वो टेस्ट मैच जीत जाएगी या टी ट्वेंटी जीत जाएगी, हो सकता है अच्छा आपके खिलाड़ी भी अच्छे हों तब भी आप मैच हार सकते हैं, क्योंकि आप खिलाड़ी जो हैं वो मैच नहीं खेलते हैं, आपकी टीम खेलती है। टीम की क्या ट्रेनिंग है, टीम का क्या कोऑर्डिनेशन है, क्या टीम की क्या हम लोगों की स्ट्रैटेजी है, ये हम लोग जब टीम की स्ट्रैटेजी बनाएँगे, सिस्टम को हम लोग बेहतर बनाएँगे। जैसे नेहा जी बोल रहे हैं कि सिर्फ हम लोगों को नहीं मुकाबला करना है, पूरे सिस्टम को मुकाबला करना है, आईआईएमटी को मुकाबला करना है, नोएडा को मुकाबला करना है, यूपी को मुकाबला करना है, तभी जाकर भारत मुकाबला कर सकेगा।
और इनके लिए एक अहम योगदान यहाँ पर सोशल सेक्टर का होता है जयंत जी, और सोशल सेक्टर में सबसे महत्वपूर्ण है एजुकेशन। और यहाँ पर एजुकेशन के जो आंकड़े हमारे पास हैं, सामाजिक क्षेत्र यानी कि शिक्षा क्षेत्र में करोड़ रुपए में मोदी सरकार ने कितना खर्च किया है, बहत्तर हजार करोड़ में शुरुआत हुई थी 2017 में, जो अब बढ़कर एक सौ चार हजार दो सौ करोड़ रुपए फाइनेंशियल ईयर 2023 में पहुँच चुका है। यानी कि शिक्षा एक महत्वपूर्ण क्षेत्र, एक महत्वपूर्ण फोकस आपकी सरकार का। लेकिन क्या शिक्षा उस गाँव के बच्चे तक पहुँच पा रही है, जिस पर अभी आप थोड़ी देर पहले ये कह रहे थे कि एक महत्वपूर्ण योगदान हो सकता है आने वाले वक्त में अगर हमें चीन से मुकाबला करना है?
बिल्कुल सही आप कह रही हैं नेहा जी। और देखिए हम लोग तो जहां तक शिक्षा क्षेत्र है उसमें हम लोग नए नए हम लोग सुधार ला रहे हैं, नए नए परिवर्तन आ रहे हैं, पैसा तो खर्चा किया ही जा रहा है, लेकिन ये सिर्फ पैसे की बात नहीं है, ये नीतियों का भी मामला है। और हम लोगों ने पिछली बार भी एक बार जिक्र की थी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में हम लोगों ने बहुत सुधार के कदम लिए हैं, बड़े ठोस कदम लिए हैं, जिसके द्वारा आप लोगों को नए नए अवसर मिले, आप लोगों को बेहतर से बेहतर शिक्षा मिले। तो इसलिए न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लागू गई, की गई है। अभी आपने सुना होगा अखबार में कि फॉरेन यूनिवर्सिटीज को फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ को भी हम लोग अब मौका दे रहे हैं कि वो भारत आएँ और भारत में अपना कैंपस बनाएँ।
हेल्थ की बात कर लेते हैं, क्योंकि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो यहाँ जो सोशल सेक्टर में दो महत्वपूर्ण सेक्टर्स हैं, उसमें एजुकेशन हमने लिया है और हेल्थ केयर में, सामाजिक क्षेत्र में, स्वास्थ्य में कितना खर्च किया आपकी सरकार ने, तो खर्च अड़तीस हजार करोड़, अड़तीस दशमलव नौ सौ करोड़ रुपए से शुरू होकर, शुरू होकर माफ कीजिएगा, ये 2023 से पहुँच गया छियासी हजार दो सौ करोड़ रुपए तक, यानी कि कुल मिलाकर तीन गुना यह आंकड़ा पहुँच गया सामाजिक क्षेत्र में स्वास्थ्य, जिसमें खास तौर पर आपकी जो स्वास्थ्य स्कीम्स हैं उस पर फोकस रहा। हमने हेल्थ केयर स्कीम्स में सरकार के खर्च को बढ़ते हुए देखा और जो आपकी स्कीम्स में मुख्य तौर पर सामने आया जयंत जी, वो ये था कि कैसे कोई भी राज्य हो जहाँ पर आपकी सरकार है या फिर नहीं है, वहाँ पर एक मुश्त, एक तरफा सभी लोगों को उन योजनाओं का लाभ मिल सके।
नेहा जी, हम लोगों ने स्वास्थ्य क्षेत्र में बहुत ध्यान दिया है और वो आंकड़े भी आपको बता रहे हैं कि जहाँ पाँच साल पहले खर्चे सिर्फ करीब चालीस हजार करोड़ थे, अब वो छियासी हजार करोड़ हो गए। ये सच है कि कोविड के कारण, क्योंकि हम लोगों ने 200 करोड़ से ज़्यादा वैक्सीन निःशुल्क सब लोगों को, मुफ्त सब लोगों को दिए, खर्चे तो बढ़ेंगे ही, तो इस कारण भी खर्चे बढ़े हैं। लेकिन, लेकिन अगर आप योजनाओं को देखें, अगर आप नीतियों को देखें, तो स्वास्थ्य क्षेत्र में आज जो हम लोग लाभ दे रहे हैं लोगों का, उसका कोई मुकाबला नहीं है। आयुष्मान भारत के द्वारा हर परिवार को जो चिन्हित हम लोगों ने किया है, उन लोगों को पाँच लाख रुपए का इलाज हम लोग हर साल दे रहे हैं, तो ये आयुष्मान भारत के द्वारा किया जा रहा है। एक और घोषणा हम लोगों ने ये की कि हम लोग एम्स की जो संख्या है उसको हम लोग काफी बढ़ावा देंगे और आज झारखंड में भी देवघर में एम्स खुल गया है और हर राज्य में इस प्रकार एम्स खुल रहा है। साथ साथ हर जिले में, हर जिले में भी हम लोग मेडिकल कॉलेज और अस्पताल खुलवा रहे हैं। मेरे ही हजारीबाग में हम ही ने मेडिकल कॉलेज और अस्पताल खुलवाया है, वो बहुत बड़ी एक बात हम लोगों के लिए बनी है और इसी प्रकार से हर जिले में मेडिकल कॉलेज और अस्पताल भी खोले जा रहे हैं।
सबको घर, बिजली, साफ पानी, गैस सिलेंडर कैसे उपलब्ध होगा? इस बार के बजट में कुछ ऐसी नीतियाँ, कुछ ऐसे प्रावधान आएँगे, या फिर मोटे तौर पर अगर आपकी सरकार ये सुनिश्चित कर सके कि कैसे घर घर कम से कम एक सिलेंडर पहुँच सकेगा?
नेहा जी, ये सब जो आपने जो बुनियादी सुविधाओं की जिक्र की है यहाँ, ये लगभग हर गरीब परिवार को, जिन लोगों को जो जरूरतमंद है, उनको हम लोग पहुँचा रहे हैं। वो आज हकीकत है। आप देहात आइए, मेरे साथ घूमिए, खासकर मेरे जिले में तो आइए ही आइए, लेकिन पूरे देश में अगर आप घूमिएगा तो आपको नजर आएगा कि जो जरूरतमंद है, जो गरीब परिवार है, आज उनको पक्का घर मिल रहा है, उनको गैस सिलेंडर मिल रहा है, उनको चूल्हा मिल रहा है, उनको शौचालय मिल रहा है, उनको बैंक का खाता मिल रहा है, उनको पक्की सड़क मिल रही है। ये सब कोई हम लोग कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि इतने जल्दी पाँच छह साल के अंदर ही अंदर हम लोग ये सब बुनियादी सुविधाएँ हर परिवार को देंगे। लेकिन ये चमत्कार हुआ है, देश में कमाल हुआ है और आज के समय ये सब हम लोग उन लोगों को दे सके हैं। ये माननीय प्रधानमंत्री जी की कुशल नीतियों के कारण और उनके बिल्कुल जो आ, जो एकदम सुदृढ़ता है कि हम इसको अमल करके ही रहेंगे, उन्होंने इसको करके दिखाया है।
जनधन समेत डायरेक्ट कैश ट्रांसफर स्कीम भी आपकी सरकार लाई, कब तक ये जारी रहेगा? सर, आप एक तरफ तो विपक्ष पर निशाना साधते हैं कि फ्रीबीज के जरिए वो वोट साधने की कोशिश करते हैं, पर आपकी सरकार भी तो यही कर रही है।
नेहा जी, जो जनधन वाली जो योजना थी जिसके द्वारा हम लोगों ने डायरेक्ट कैश ट्रांसफर्स दिए थे, वो सिर्फ कोविड के समय थे, अब वो लागू नहीं है।
आप लोग के सवाल ले लेते हैं जल्दी से, एक एक करके इन्हें माइक दीजिए, इन्हें दीजिए।
नमस्कार सर, आ, मैं दीपक झा।
चलिए आप।
सर, मेरा सवाल ये है कि जब हम महँगाई की बात करते हैं तो आप ब्रिटेन और अमेरिका के बात को लेकर बात को ख़त्म कर देते हैं कि अमेरिका में ऐसा है और वहाँ पे आप देखिए, भारत में ऐसा है, आप यहाँ पे देखिए, लेकिन हम पर कैपिटा इनकम क्यों नहीं देखते कि वहाँ पे क्या है और यहाँ पे क्या है?
नहीं, हमें सब चीजों को देखना है और हम लोगों ने सब चीज दर्शाई भी है आपको। अगर आप देखें जीडीपी पर कैपिटा, तो हम लोगों ने बातचीत की कि अभी जीडीपी पर कैपिटा में रेस बहुत लंबा है, रास्ता बहुत लंबा है, हम लोग को बहुत दूर भागना है, आपको भागना है, हमको भागना है, हम सब लोगों को उस रेस में लगना है, तो वो तो है ही। लेकिन अगर हम लोग वर्तमान परिस्थितियों में अगर हम लोग अच्छा हम लोगों का कंट्रोल नहीं हो, अच्छा संतुलन नहीं हो, तो हम लोग रेस में कैसे भाग सकते हैं? इसलिए पूरे चित्र को देखना होता है, पूरी तस्वीर को देखना होता है।